निवे सरमनिय दर्ष्यनम्, मन्दहा सरुचिराननाम् भुजम्, पूजितं सुरनरोत्तमेरमुदा, धर्मनन्दनमहं विचिंतये, ओम अवतारिने स्री स्वामिनारायनाय नमो नमह, स्री सहजानन्दाय नीलकंठाय च नमो नमह, स्री गुरुचरण कमले भ्यो नमो नमह, बुरु स्री स्वामिनारायन भगवाननी, स्री हरे कृष्ण महराजनी चे, स्री घनश्याम महराजनी चे, कथा सांभलनारा, बधाज भक्तों ने खूब भाव थी, जै श्री स्वामिनारायन, स्री हरे चरित्राम्रूत सागर, पूर्चट्थू, तरंग त्रेप्पनमू, आदे गुरु रामानन्द स्वामी अने भगवान स्री हरे, एमनु आद दिव्य मिलन, ज्यत्पूर गामनी भागोलमा अलोकिक सम्वाद चाली दहियो छे, स्री हरी को जोय विचरण, स्वामी रामानन्द, सराहत वारम वारही, प्रसन भये आनन्द, स्वामी रामानन्द, सराहत वारम वारही, प्रसन भये आनन्द, सद्गुरू रामनन्द स्वामी भगवान स्री हरी नू, आ सत्संग मा दिवस अने रात, आ स्रीतोने सुख आप्वा माटिनू विचरण जोय वारम वर प्रसंचा करी, अत्यंत राजिपो दर्शावियो, पची तेमने स्री हरी ने हाथ जोडिया, अने कहियू, अत्यारे आपना सत्संग समान विजु कोई न थी, चारे धम्मा डंको वागी रहयो छे, आकासमा सुर्योदई थाई, त्यारे बधा ताराओ सुर्यना तेजमा लीन थाई जे, तेमज सहजानन्द सुर्यने प्रगट थयो जानीने अत्यारे बिजा कोई नू अंजवालू रहयो न थी, गईकाले आपने वाद्चरवन करी हती, सर्वोपरी उपासना एनो प्रारंभ सद्गुरु रामानंद स्वामिय कर्यो छे, आकासमा सुर्य आवे, चंद्रने तारानु तेज एमा लीन थाई जाई, एम अवतारी परब्रम्म परात्पर पुर्ण पुर्शोत्तम नारायन प्रगट थाई, तेरे अवतार मात्र ना तेज एमा लीन थाई जाई, सहजानन्द रुपी सुर्यो दई देखी ने, बधा अधर्मी मत पंथ रुपी घुवड अन्जाई गया छे, घुवड सुर्य ने देखी सकता नथी, तेथी कई सुर्य मिथ्या नथी था तो, जे अधर्मनु सेन्य कहवाई छे, कि क्यारे धर्मनी सेनाने जिती सके तेम नथी, अधर्मने दाव पेज घणा वड़ता होई, पंड ते छता खरे समये तो, ते नमीज जाई छे, एटले के हारीज जाई छे, एटली वाद दादा चोकस छे, ताका तो सत्य माँच्छे, असत्य मा सत्य न थी, पड़ा कल्यूग नो प्रभाववेवो छेने, एटले मानसे मानी लिदू छे, कि सत्य करता असत्यनो रस्तो क्यो लागे लोकोने, सेहलो लागे, इजी लागे, पड़ वास्तविक्त में साचू गणित जो माण्डवने, सत्यनो रस्तो सरल छे, सुगम छे, औने सिधो छे, पड़ा कल्यूग नी, माया नी, जाड एवी छे, कि प्रभाहने लिद्धे, दरेकने खोटू काम करवू गमे छे, खोटो रस्तो लेवू पसंद आवे छे, खोटे रस्ते चालवू लोकोने सारू लागे छे, अमानसनी अंदर पड़ेलो मायक भाहव छे, वास्तरिक्त बवू एकली सरस अमा वाद आवे छे, रामानन्द स्वामी कली यूग मा व्यापेलो अधर्म येनू वर्णन करे छे, अने साथे साथे, भगवान स्रीहरी या कली यूग मा धर्मनी स्थापना केविरिते करी, वाद तो स्पष्ट छे, एक बाजू अंधकार छे, बिजी बाजू अंजवालू छे, अंजवालू आवे दादा, एकले अंधकारीनी मेते, भागी जाईजे, बस, जीवनमा आवीरिते, आपना जीवनमा ज्यारे, भगवाननी भक्ती आवे जे, भग्वाननी आग्नानू बल आवे जे, तेरे ओटो मेटीक आपड़ी अंदर पड़ेलू अंधारू, एतले के अग्नान नास पामी जाईजे, कईउ अग्नान, असत्यमा प्रीती, असत्य प्रत्यनों डढ़ाव, खोटा मानसों मा लगाव, पदार्थनों खोटों मोह, आ बदू अग्नान एत्तों नास पामे जे, गितामा अर्जुने भगवान स्री कृष्णुने प्रस्ण पुछियो जे, अनिच्छन नपी वार्ष्णेया, बला दिव नियोजितह, अथ केन प्रयुक्तोयम, पापम चरति पूरुसह, अनिच्छन नपी वार्ष्णेया, ए प्रभु, इच्छा न होवा चतापण, नथ करवु तेम छता पण घणुकाम थाई जाई छे, पाचलती पस्चाताप थाई छेनु कारण सु, अन्तरमा उंडे उंडे सत्यनु बीज पड़ु छे, पने सत्य हजी बहारन प्रगट थाई, एना पेला असत्यने दबावा माटे मेनत करे छे, यतले अन्तरमा चालतु युद्ध एनुज आत उदाहरन चे, वचनामरुत प्रथमनु सित्तेर्मू, एक विशे भुगवानी हा पाडे चे, एक विशे भुगवानी ना पाडे चे, महाभारत्मा जेव मोट्द युद्ध मंडMoreट चे, एव मोट्द मानसना रदे मा पढ़ पढ़ चाली रईउचे, तुही पन्डव, तुही कवरव, तुही रावन, तुही राम, हैयाना धुरु क्षेत्र पर पढ़ पढ़ नो संगराम, मानसना रदे मा एक मोट्ट युद्ध, तमें डाया हरी भक्त छो, आ कथा साम्बलनारा हरी भक्तों हवे सरस अपणी युवा सभानो कोर्स सिलेबस तमें वचनामरुत नी एक्जामा पी, प्रथमनू सित्तेर्मों वचनामरुत आपणी एक्जामा राख्यो हतु, वाला भक्तों करवा जेवुज आ छे, महरादने ओलखवा, महरादना एकांतिक सत्पूर्शो एने ओलखवा, एने ओलखवा माटे आ कथा वारता, आ सत्षंग, एने वारम वार स्रवन करियाज करिये, करियाज करिये आ करवानू छे, ज्यारे आपणने खबर पड़ी जाईने, आपणे कोण छे, आपणे साम आते छे, त्यारे दादायने बिजु कई केवू नथी पड़तू, मुसिबत्तो मोटी एछे, भगवानने ओलखवानी वात्तो दूर, वचनामृत्मा माहराज बोल्या, जोनारो, पोते, पोताने नथी जोतो, ए मुरक मां 38 मुरक छे, आवा मोटा मुरक ना सरदार तो आपणे बद्धा छे, अने वातो करिये छे मोटी ग्नाननी, किवही छेने, एक मनमा 40 शेर्नी खोट छे, केटली खोट? मनमा 40 शेर्नी अर्थात सो मा सोटकानी खोट, तो रयूसुँ दादा, आथमा रयूसुँँ, एटला माटे आपडा सास्त्रों एटली सरस्वात करी, પुत्र કલત્ર સુમિત્ર ચરીત્ર ધરાધણ ધામહે બંધણ જીકો આબદ્ધિ માયાની જાળ છે पुत्र, कलत्र, पुत्र एतले, दिक्रो कलत्र एतले पत्नी न समझाए तो अबध्धी मयानी जालचे अर ये नही आ मंदिरो, आ समया, आ उट्षवा बध्धु मयानी जालचे अर या कथावारता ये पण जो अनसंजन थी थाई कथाने कीर्तन कहता फरेचे स्वामी एक केवी मोटिव आम तो तमासो मारो केवाई ने दोल मारी जिदियां जो समझ्याविना जानियाविना भगवान ने राजी करवानू तान छोड़ी ने महराजने मोटा पुरुष्णो महिमा छोड़ी ने अबदू साधन थाई ने पबद्धी मायानी जाळज पुत्र कलत्र सुमित्र चरित्र धराधन धामहे बंधन जीको बारही बार विशय फल खात अगातन जात सुधार सफीको अ सत्संग अम्रूत समान छे अ अम्रूत समान सत्संग ने छोड़ी ने अ बदा विशय ना प्रपंच जेर जेवा छे जेर ने पिवा तयार थयो आनव सान तजो अभिमान कही सुनकान भजोशिय जीको पाय परमपद हाथ सो जात गई सो गई अब राख रहीको करवानू आ छे अ सत्संग करिया पछी अ कथा वर्त असाम्बल आ पछी आपणी जातने क्यारेक प्रस्न पुछी सुमने खरेखर महराद ने राजी करवानू तान जाग्यू छे कोई मानस ने जेलमा पुरिदो अन जेलमा ची निकलवा माटे क्यो अधिरो बनियो होई एम आपणने आ जन्म मृत्युनू चक्र बंधन रूप लागे छे खरू मुक्तानन्द स्वामिय अधभूत द्रश्टान दाएबू बक्रो होईन बक्रो येने रोज लिलू घास नाखे ने यतले कसाई साथे ने हेत थाई जाई छे बक्राने कसाई मां हेत थाई जाई छे महाजन येने दुस्मन लागवा मडे छे ये तो सुकु घास आपे पन बक्राने खबर नथी आ चार दिवस चारो नाक से आने पाच में दिवस छरो फेराऊ से येमा मायानो लिलो देखातो चारो जोईने आ जगतनी मोह माया जोईने जीव प्राणी मात्रनी दसा पिला बक्रा जिवी छे आ पणे आपडे जातने वारंवार विचारीने जोया करवी जोई आत्म द्रश्टी करता सिखवु जोईये आत्म निरिक्षन करता सिखवु जोईये मने जे मां हेत छे ए हेत ये उतो नथिने के मारा आत्यांती कल्यान मा बंधन थाई हुँ वात्तो करू छू के मारे छेलो जन्म करवो छे महरादने मेडवा छे महरा सुधी पोँचवू छे पण सु आउ लक्स में कमर कसीने बांधियू छे ये खाली वानी माँ छे खाली मारी वातो मां दम बने पाखन रुपेज रहीू छे आ लक्स बांधी ये दिसमा में आगे कुछ करी छे कि खाली वातो करीन बेश्ची बेश्ची रहा छे आपड़े एक वार जो अंतरनों आत्मा जागी जाई ने एक वार आजे पणे वा कहिक पूर्शो छे उठ जाग मुसाफिर भोरभयो अबरेन कहां जो सोवत हे माटे जागी आपड़े कल्यूग नू जोर येव भयंकर वधी रही उचे येव भयंकर वधी रही उचे आखी दुनिया सलगी रही चे तमें जो राजा बेदुखेया एरंक बेदुखेया धनपते दुखेत विकार में राजा के रंग, संसारे के सन्यासी, पुरूस के श्त्री, बालक के वृद्ध बद्धा रडि रहा चे बंगलावाडा, साइकलवाडा, अमेरिकावाडा, इंडियावाडा, पईसावाडा, जुपड़ा वाडा बद्धा रडि रहा चे दुखनू कारण समझातू नथी दुखनू कारण सुचे समझातू नथी कारण एटलूज छे अगनान है याना फूट्या हरी संगे हे तन के धू एलख चोरा से केरू लगडू माथे मागे ले धूरे है याना फूट्या हरी संगे हे तन के धू माते हरी मां हेत करो प्रभू मां पागल बनो महराज मां मस्तर हो करवा जिवा आछे के वी अधभूत वाता वे जुआ अधर्म मां गम्मेतली ताकात हसे गम्मेतली कड़ा हसे पन खर समयावसे ने त्यारे धर्मनी आगल अधर्मनु जोर चालसे नहीं खोटू छे अधर्मने जारे अनुकुल समय आवे छे त्यारे फरी थी अधर्म जेवो हतो तेवो ने त्यवो तगड़ो बनी जाई छे आ अधर्मनी ओलाद छे ने बद्धी आवी छे केतला माटे अधर्मी नो क्यारे विश्वास न कराई शास्त्र ना पाड़े छे माकड होई अमेरिका मा कोई घर मा माकड होई ने ते घर ने कोई खरीदे पणने कोई बाड़े पण न ले कारण के माकड एक एवु तत्व छे ए माकड केतला दिवसो सुधी अरे महिनाव सुधी खावान न मले हाव चिबाई गयो होई बराबर कागल जेवु थे गयो माकड अने एमा जो एक लोईनू टिपू मली जाई ने तो टब्बा जेव थे जे माकड पाच्व अरे युँखे वह दादा माकड मरी जाई ने तो मरेला माकड मा थी पने यहना तत्व मा थी वाँछे बीज अधर्मा आवू छे, अधर्मने ओडखो ए अघरो छे, अकल युग मा चारे बाजु अधर्म एटलो वदो व्यापी गयो छे, केम ओडखी सु, बस तुक मा आपणे साउधान्त या सास्त्रों ने रोज साम्भलिये, साम्भलिया पछी अंतरद्रष्टी करिने विचारिये, तो आपणने खबर पड़से, रखेने आपणामा के अधर्म तो प्रवेशी नथी चुक्योंने, आपणे अधर्मना सिकार तो नथी बनी गया ने, आज साउधान्त थेने जोवानू छे आपणे, अने ज्यारे धर्मने अनुकुल समय होई, त्यारे भगवान क्यारे धर्मना हित मा आवता नथी, एटले के भगवान धर्मनू हित करवा आवता नथी, अधर्मनू नास करवा भगवान चोक्क सावे छे, धर्म तो स्वयम प्रकास हित छे, भगवान जाने छे, भगवानी रक्षा नई करे छता धर्म पोते बढ़वान बनिज जसे आवी बधी अनादी कालने रीत छे ज्यारे ज्यारे अधर्म वधारे पड़तों बढ़वान थाई त्यारे त्यारे भगवान प्रगट थाई छे, ज्यारे धर्मनु बल वधारे पड़तू होई, त्यारे भगवान अवतार धारण करता नथी, भगवानने धर्म उपर बहु हेत छे, त्येथी धर्मनों लोप थाई, त्येने भगवान सहन करी सकता नथी, त्येज कारण थी भ सहुथी वधारे प्रयास अने महनतनी वाद छे। फरिवार वाचो जो, धर्म माजे रूची करवी तेतो सहुथी वधारे प्रयास अने महनतनी वाद छे। प्रयास विना धर्म रही सके नहीं, येवी धर्मनी रीत छे। प्रयास्विना धर्म रही सके नहीं एवी धर्मनी रीत छे तमारे कोई सारो प्रसंग होई सारा मानसने बुलावा होई रुबुरु मलवू पड़े आमंत्रन आप्पू पड़े पत्रिकामा नाम झाप्पू पड़े त्यारे मान माने मानस मले छे पर तमारा घरे चोर ने ब और प्रदभान आ छे, आए कंकोत्री जाहर करवी पड़े, एनी मेत्यावी जाई छे, दूर्गुणों छे, चोर जेवा छे, गमे त्याथी, गमे त्यारे तोडिभ फोडिन घरी जवाला, सदगुणों छे, साहुकार जेवा छे गणी आजी जी करीशू, मेहनत करीशू त्यारे मान मान जिवनमा सदगुण आउसे वजी एक वाज जानवा जिवी छे सदगुण छेने ये भगवानने मोटा पुरुष्नी कुरुपा थी मलेली वस्तू छे आपणी नथी, कुरुपा नू फढ़ छे, एना राजीपा नू फढ़ छे, एनी मिठी नजर नू फढ़ छे एमा जो आपणी अहंकारी बनीशू, तो कुरुपा गुम्मावी देशू, तो सदगुणो पन जता रेशे आपणी पोत्तानी पेदास, आपना आउगुणो छे, आपना दोस छे, सागर नीवार फरिवार यात करावो महरत गणी वार बोल्या चे सागर्मा आ देह औने दुनिया ये दुखनू ज धाम छे आ देह औने दुनिया दुखनू धाम छे येमा जे सुखने सोधे छे ये सुखनो मारगज भुलेलो छे आ कथानो सार एकलोज छे या दुनियामा कोईने समझावानी जरुर न थी सवथी मोटा मुरक तो आपणेच छिये आपणेज बोलनारान सांबलनारा बधावी गया आमा पिला राजानी वाद छे ने राजा हातो येने तुक्को सुझयो मंत्रियों ने कहियू कि आपणे घणीवार स्वतकार करयो छे कि आपणा नगर नो साराम सारो कवी, साराम सारो पंडीत, साराम सारो लेखक, साराम सारो विद्वान बन आजे मारे आ नगर नो सारामा सारो नंबर वन मुरक येनो सतकार करवो छे ये वो मुरक तमे सोधी काड़ो कि एना करता चड़िया तो नंग आपड़ा नगरमा हो नो जो ये राजा वाजाने वांद्रा जेमना वागे जेमना वगाड़ो नवागे बैनु येवू राजानो आदेश बदा मंत्रियों कामे लागे गया खोडता सोधता तपास करता खबर पड़ी गामनी बहार जंगल मा एक एवो गांडो पागल बावरो मानस रहे छे गम्मे ते पूछो येने खबर नथी पड़ती गम्मे ते जो जुदो जवाब आपे गया इना हाल बेहाल जोया वाणी मा कोई सारजन लागे गम्मे ते बख्या करे पकड़िन लिया राजा पासे राजा पन खुस थे गयो छे खरे खर मुरखनो सरदार हां आनू सतकार करवो जे राजाय मोटू बोड बनेवू येमा लख्यो होतु हूँ मुरखनो सरदार छू आउँ बोड बनेवी पेला मुरखना गड़ामा पेराईवू आखो दरबार खरखड़ा ठासे पेला मुरखे पूछिव महराज आशो छे तारू सन्मान छे आ बोड मारे आ तारे 24 कल्लाग पेरी राखवान उसुता जगता सारू पेरी राखवन क्या शुदी तारा करता मोटो मुरख न मले त्यां शुदी तारा करता कोई मोटो मुरख मले ताने तो आ बोड तू येने पिरावी देजे आ मुरख मानस अस्ता-स्ता अबधिवाद स्विकारी बोड पेरी राजी थेन गयो बधा लोको हसे आ मुरख पन राजी थेयो ये पन हसे 200 महिनाव वर्सो वित्या राजा आती बिमार बधा खबर काढ़वावे पेलो मुरक पेलू सेम बोड पेरिये गड़ामा खबर काढ़वावे राजा मरन पतारी ये छे मुरक ने जो हसी पढ़िया अरे भाई तु आ महराजा साहिब तमे मारू घणू मोटू सन्मान करू छे इलकाब मने आयपो छे ये ओड मने आयपो छें केम भूली सकू महराज रडवा लाग्यों मुरक तमार या दस्सा जो मने दूख थाए चे राजा के नहीं पाई बस है मारे जवानों समय छे एक दिवस तो बदाने जवानू छे त्यारे पेलो मुरक रड़तो रड़तो महराज नो आथ पकडिन बोलवा लाग्यो महराज तमे जाओ छो मने जोडे लई जाओ महरे तमारी जोडे आयऊ छे राजा आसवा लाग्यो अरे भाय, यहम जोडे नवाई, केम महराज, राणीबा तमारी जोडे आउसे या, कूवर तमारी जोडे आउसे या, महल तमारी जोडे आउसे या, बधु जोडे आउवानू छे, तम्या मने केम नथी लेजेता, जीत करियाने, राजा ये कयू, आमाथी कस्सू जोडे पनू न थी। त्यारे पेला मूरखे पेलू पाट्यू गळामा हतु ने। ये उतारी राजाना गळामा पेराईवू राजा के आशू करे जे। तमे कयो हतु ने। महारा करता मोटो मूरख मले त्यारे पोडे ने पेरावी देजे। महाराज आखी जिन्गी तमे एविज वस्तु भेगी करी। जे एकपण वस्तु तमारी साथे आववानी जिन थी। खरे खर तमने एकपण वस्तु काम लागे नई। आवी नक्कामी वस्तु मा तमे जिन्गी खर्ची नाखी। मारा करता तो मोटा मूरख तमे छो। मे कदाच आज दुन्या नी साहिबी, सूक, सम्रुद्धी भेगी नथी करी। पड़ मारी साथे काम लागे वी प्रभुनी भक्ती, मारा जिवन नो दिव्य आनंद आखी जिन्गी में भेगो करो जे। आप कहो, मोटो मूरख हुँ, के मोटा मूरख? तमे मरता मरता राजानी आख खुली गई। सत्याने समझवू ए अघरू छे, एतले हुँ कवुचू। केवी अघरी वाद आवी धर्ममा रूची करवी ते सवुथी वधारे प्रयास औने महनत नी वाद छे। तमारेन मारे महनत करवी पडशे, महराजमा हेत करवा माटे, धर्ममा रूची करवा माटे, भगवाननी आगना पालवा माटे, पानीने उपर चड़ावू ए अघरू छे, उपर थी निचेलावू ने ए अघरू नथी। धर्मदेव मोक्सनु द्वार छे, धर्मे करिनेज मनुष्यनों उद्धार थाई छे, अधर्म आचरण करवा थी मनुष्यने घोर नरकनी प्राप्ति थाई छे, छता ते मनुष्य अधर्मने छोड़ी सकतो नथी। आज मानसनी मुट्टी मूर्खता छे, जाने छे, छता अधर्मने छोड़ी नथी सकतो खबर छे, धर्ममा सुख छे, छता धर्मने स्विकारी नथी सकतो। जिटला दुख मात्र कहवाई छे ते बधा अधर्म मा भर्या छे चता जीवने अधर्मनो अभावावतो नथी केम जे जीवनो स्वभावज पाप रूप थई गयो छे केव थई गयो छे? सागर्मा आगलवात आवी जन्म जन्मान तर्थी खोटा कर्म करता करता जीवनो डालो कुकर्मनो बनी गयो छे जीवनो डालो बनी पड़ी गयो छे केव? कुकर्मनो एतला माते सारी वाद साम्भल्या पच्छी, सारी वाद जान्या पच्छी पन एक कुकर्मने छोड़ी नथी सकतो शुथे गयोचे डाड़ो पड़ी गयोचे जिये मानस रोज मुडो जागतो होई एने वेला जागवानू थेत केवु लागे नागा मेने दादा एकदम साची वाद में वेला जागवानू नियम राखवु होई अभ्यास करवो पड़े जिये दर्रोज गरम पाणी थी नातो होई और रुसी केसमाने लई जोन ठंडा पाणी थी नावानू थेतु सुथाई हामलीन दादा केके थाए मर्थो खंश्यम दादा हामलीन दरी जाएची बोलो अने एकदम हाची वाद दादा सवारना पोर्मा रुसी केसमाई गंगाना पाणी नाम अंगू ठोडेने त्यां तो साड़ा त्रोण करोड रुवाडा उभा थाई जाए अपड़ा रोमे रोमे ची नावेक बई पाचो वली जा बन एवा साधू संतो छे एवा महापूरसो गंगाना किनार रहे छे कि जिन्दगी मां क्यारे गंगा सिवाई बिजया पाणी थी स्नान जमने नती करियो अतला महिमा वाडा महापूरसो अत्यारे छे गम्मेवी कड़करती ठंडी बरफिली ठंडी बरफनों वर्षाद पड़े आवी ठंडी होई ने गंगाना पाणी मा स्नान करवा अने गंगानों महिमा आयरुवेद सास्त्र पणेम कहे छे अमे अमना रुसी केसमाहता एक बहु सारा आयरुवेद ना आचारिय बहु नामांकित भारत लेवल मा नाम छे ए ब्राह्मणोंने मलवायवा आशे ब्राह्मणों वाद करता तामने ए आयरुवेद चारियनु नाम लईने सास्त्र प्रमाने गरम पाणी थी नावा थी सरीरमा अन्यक प्रकारना रोग थाई छे ठंडा पाणी थी जेर स्नान करे छे एनु आयुश्य वधे छे मेधाविता एटले बुद्धी नी सकती वधे छे आखनु तेज क्यारे कमजोर थतू न थी ठंडा पाणी थी नावा थी केटला बधा प्रकारना सारिरीक आध्यात्मिक मानसिक बद्धा भाई दाव चे अनि मेपण घणी वखत्य नावीचे विश्य सास्त्रमा सायंबलू छे ने वाच्यू पण छे पन तेम छता धालो पड़ी गयो चे क्यो तमेसों अमेपण घरूपल घरू लागे आपड़ा इंडियामा तो माघस्नान कबर छे ने अत्यार एककंडारी गुरुकूल मा घणा बधा विद्ध्यार थियो करे छे एवू टाढ़ू पाणी थाई जैन एटाढ़ा पाणी थिनावानू अत्याप छे ताप करता पण आपड़ा सरीर्ने निरोगी बनावे छे सत्यानों मार्ग कडवो लागे छे, सत्यानों मार्ग थड़ों कड़क लागे छे, अत्यारे दुख लागे छे, परिणाम सुख छे, अन्या सत्यानों मार्ग अत्यारे क्यों होई, तातकालिक सुख लागे, परिणाम सुखे नू, यत तदग्रे सुखमिव परिणामे दुख खोपमम गिताजीमा भगवान श्री कृष्ट्नेम कहेचे, ततकाल जेमा सुख देखाई, येवा तमाम मार्ग परिणामे दुखरूप होई छे, येज असत्यनो मार्ग छे, येज अधर्मनो मार्ग छे, खोटा रस्ता बदा ततकाल केवाल आगे है, इंस्टंट हेपिनेस द आउतु, और मानस्ने अम्मे सासु छे, तरत सुख मेलवी लेवू छे, तत काल सुखी थई जवू छे, गम्मे तेम करीने अत्यारे खोटू करीने, खोटू बोलीने, गम्मे तेरी ते अत्यारे हूं सुखी थाओ जो ये बस, एतला माटे कहेचे, केवी अध्भूताब दि कईयो छे, आउ करता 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 यहनु ढालो पड़ी गईयो छे, अवेने दुख देखाई छे, एक वार केंसर थई गईयू, खबर पड़ी, तमा कु खावा थी केंसर थईयू छे, तो पण ये मानस पची मरवात यार थाई छे पन तमाको ने मुखी सकतो नथी, कारण कि अवे ढालो पड़ी गयो अवे आने नक्की करी ना क्यो, मरीस पन तमाको खाएन मरीस रिबाई रिबाई ने मरे, मरे तो खरो, आखा परिवार ने फेमिली ना बिजा के तला बदा मानसो ने, घरना पैसा ने आर्थिक, सारीरिक, सांसारिक, पारिवारिक बद्दा जिवनodes खुलास करिने मरतो जाई जे माटे, इतला माटे अपने अभ्यास करिए, रोज सांजे विचार करिए आजे माराथी महाराज कुराजी थ है, फो तो कई नथी थै युँले, महाराजराजी थाई, सिक्सापत्री में महाराजी आजनाओ करी छे, इवी आजनाओ पाली ने, ए रस्ते जो अपने अभ्यास करी सुने, Exactly काम करवा माटे, शारा विचार करवा माटे , पुर, भाण येवस पड़ी जसे, पछी खोटु क्रवानू थसे, फ्या ओक करी सक्किया आपणाची थसेद नहीं धालो एवो पड़ी जसे के पच्छी आपड़े कदाच क्यारेक कोई कारणो सर आपड़े इंडिया मा जही आमेव तो इंडियामा वीच्रन एकलू बुदू वधी जाए तो क्यारेक कछा वारता विगेरे यह जेव नीमित न थाई सके जेने धालो न थी पड़ो एने क्यों उठाई एने कथामा बेश्वान उठाई त्यारे मकोडा चाड़े दादा एतले जीवनो डालो अवडो पड़ी गयो छे यह सवडो करवानो छे यह अवडो केविरिते पड़ो छे अने जनमो थी अवडा कर्म करता करता अवडो ढ़ा भगवान औने तेमना संतो सिवाई चारे बाजू धर्मनु अंधारू छे जीवने तेमना सिवाई कोई सुभमार्ग बताव नार न थी विप्रो भले वेद औने पूराणों ने वाचे छे तो पन तेमने मोक्समार्ग जानियामा आवतो न थी अधर्ममा अपार अवगुण मात्र भरपूर प्रमाणमा भरिया छे छता आपन मानस सुर्वीर थाई ने अधर्मनी साथे प्रकुरूती मेलावे छे जो तो खरा और धर्ममा अउगुण मात्र रहिया छे आम जाने छे छता जीव येनी साथे मित्रता करे छे अने धर्ममा अगणित गुण मात्र भरपूर भरिया छे छता आपन मानस धर्मनी साथे जराई पन प्रकुरूती मेडवतो नथी दुर्भाग्य छे धर्मनु स्थापन करवा माटे अने अधर्मनो नास करवा माटे भगवान वारमवार प्रगट थाए छे छतापन धर्मने बदले अधर्मज वृद्धी पामिरयो छे अधर्मनो मार्ग निचा ढालवालो छे अमने आपने वादकरिन पानी नी अधर्मनो मार्ग निचा ढालवालो छे, तेमा निचान तरफ दोडवामा कोई ने स्रम पड़तो नथी अधर्म रूपी निचा मार्ग तरफ दोडवा थी तो गणो जोरदार दुखनो समुद्रज मलवानो छे जहमपुरी ना दुखमा पड़े छे, तेने कोई फाइदो थतो नथी आ बदू जानिया पची, जोया पची पन जीव ये तरफ खेचाई छे, आज मुटू अगनान छे धर्मनी गती अपार उची छे, तेथी ते धर्म पाड़वामा तो अपार स्रम पड़े छे थाक लागे छे, स्रम विना ऊचे चड़ातू नथी, आने ऊचे चड़्या सिवाई महान फळक्यारे मलतू नथी धर्म के रूचे करत जेहा, हरी संत करत सहायतेहा हरी संत करत सहायते हा ध्यान से सुनियेगा फल को लोभ होवे मान जब हुँ अती कठीन तो हुँ ता जेन तब हुँ धर्म के रूचे करत जेहा ज्यारे मानसने धर्म पड़वामा रूची जागे जे सत्संगी जीवन दितिय प्रकराण स्रीजी माहराजी एम कहियू धर्म पड़वामातो कल्यान छे परंतु मानस मन्थी संकल्प करे रदै थी, अंतर थी कि मारे धर्म पड़वोच छे अवे खोटू करवूज न थी, खोटू जोवूज न थी आतलो संकल्प करे छे ने, एमा पन स्वर्ग मले ने एतलू फळ रईयो छे स्रीजी माहराजे सत्संगी जीवन बिजा प्रकरण मा कहियू स्वर्ग मली जाए आतलू फळतो संकल्प मा छे अजी धर्मनी सर्वात नथी करी एतला मा छे पर धर्मना मारगे चालूने क्सुरस्य धारा निशिता दुरत्य या दुरुगम पथस्तत कवयो वदंती तलवारनी धार उपर चालूने एना जीव कपुरू काम जे डोंगरेजी दादायम कहता उपदेश थी धर्ममा प्रवुरुत्ती थाई जाई छेकवार पर अधर्मती निवुरुत्ती नसी थती सामबल जो उपदेशे करीने धर्ममा प्रवुरुत्ती थाई जाई छे अधर्मती निवुरुत्ती नसी थती अधर्मथी निवुरुत्ती तो अंतरमा जागरुती आवें तोज थाई अने अधर्मथी निवुरुत्ती नथी थती एकले आपने करेलू जे धर्मनु आचरण छे इदामभीक छे पाखंडत छे वास्तविक नथी साचु धर्मनु आचरण कईू किवाई दादा पिपा पापन कीजिये तो पुण्य किया सो बार अमना इंडिया हता गुरुजी वात करिये अपना गुरुकुलना विद्यार्थियो अवे एवा नियम लेए छे कि अमें इंटरनेट नई वापरिये एक वर सुधी अमें एक वर सुधी अवे कोलेज मा छे ए फेस्बुक नई वापरिये आब धा नियम आप्पाने जरूर छे त्यारे चोकराओ लेई छे युवान चोकराओ कोलेज मा भणता होई आज मोटो अधर्म छे पाच माला सरू करू छू पडबी ज़ा पंचानू धन्दा न करवाना करू तो ए पाच मालानू फड़ केटलू दादा एक जवास्टन मा दूधने दई बन्ने भरियू छे तो नुक्सान कोने जवानू छे? दूधने जवानू छे एम पाच माला जो चाला छोड़ावईने आपने करिये छे ने तो ए माला माला रेती नथी अध्धर्मनो त्याक करवो एक धर्मनो प्रथम पगत्यू छे शिक्सापत्रेनी सरुवात एपला माटे निसेद धर्मती करी आम न करवू, आम न करवू, आम न करवू ये बद्धु छोड़िया पच्छी महराजे वाद करी हवे आम करवू, आम करवू पिपा पापन कीजिये तो पुण्य किया सो बार अगर किसी का लिया नहीं तो दिया बार अजार धर्म के रूचे करत जेहा धर्म पाडवा मामानस ने रूची जागे छेने त्यारे हरी संत करत सहायतेहा पची भगवान ने भगवानना संत नी सहाय करे छे सुंसाहे करे छे, येना उपर कुरुपा करे छे, धर्मने पाली सके, माटे महराजने रोज प्रार्तना करवी, ये महराज, तम ये मने बढ़ा पो, तमने राजी करी सकू, ये वो बनी सकू, भगवान साधन छे, औने भगवान अज साध्य छे, भगवान सुधी पोंचवा मा भगवान पोते साधन छे, एकले रोज प्रार्तना करो हे महराज, मारी आँख थी, मारा कान थी, वाणी में गुण किर्तने, स्रीजी महराज ये निलकंटफरने रूपे पन एज मागियो छे, मारी बद्धी इंद्रियों हे प्रभू, तमारी क्रियामा प्रवर्ते, मारी आँख तमारा दर्सन करे, मारी वाणी तमारा गुणानू वाद करे, मारा कान तमारी कथानू स्रवण करे, ए सिवाईनी बिजी जे वस्तू छे, बद्धानों त्याक करे, अदभूत वादों छे, मनमा जारे स्रेष्ट फळनों लोभ जागे छेने, तेरे कठण मा कठण साधन होई, तो पन तेने ती छोड़तो न थी, जेने सर्वोपरी सूख मेलवू होई, सर्वोपरी सुख पावना जोवू, स्रम बीन काहां से मीले सोवू, जेने सर्वोपरी सुख मेलवू होई, तेने परिस्रम तो करवद पड़ से, नो पेईन, नो गेईन, महान वस्तु महनत विना क्यारे पण मलती नथी, महान वस्तु महनत विना क्यारे कोईने मलती नथी, नक्कीत छे, सर्वो परिशुक जोएए छे तो परिश्रम करवो पड़शे कयो परिश्रम धर्म पाळवानू महरादनी आगनामा रहवानू परिश्रम विना सुक क्या थी मलशे चे सत्संग करेतीने कल्यान पाम्मामा लेस मात्र पन श्रम नथी लागतो कण ते शत्संग ने काईमी तकावी राखवा माझ सरम छेलो विजा बद्धा सरम नो जो विचार करवा मावे ने तो आँ सत्संग निमित्यनों सरम बिलकूल सुगम पड़े सामभलो आ जगतना सरम यानों विचार करसो ने आट कल्लाग जोब, बार कल्लाग जोब, सोड कल्लाग अमारा आसिद भगत नों विचार करूने, अमें संतों क्यार एक ठाकी जिये, क्यार आसिद भगत ने याद करू, कि अमारा आसिद भगत बार कल्लाग, सोड कल्लाग अमना तो जोब करेच, सोड थी अधार कल्लाग, कि भगत खाली एक पेट ने परिवार माटे जो आटलू करी सकता होई तो आपने तो आत्यांती कल्यान माटे करवानूं छे महराजने राजी करवा माटे करवानूं केम थाकी सू तो चाल से बिजाश्रमनों विचार करे तो सत्संग निमित्यों स्रम तो एकदम सुगम लागे गुणायत त्यानंद स्वमी के जगत मा जेतलों दाख़डों करे छे यना दसमा भग नो जो माहराजने माटे करेने तो स्रीजी माहराज प्रगट थाई जाई क्यारे खप विना सत्संग थाई नहीं और संतो विना क्यारे अखंड खप उपजतो नथी खप विना सत्संग थतो नथी और संतना समागम विना खप जागतो नथी आवे कथावरता सामबलिये तेरे खप जागे खप जागे तेरे सत्संग थाई अने सत्संग थाई त्यारे कुसंग भागे अधर्म निकली जाई धर्म मैं आपणु जीवन बनी जाई त्यारे महराज आपणी साथे छे भगवान्तों अंदर बेठाच छे पर आपणी ने अनुभवी नथी सकता कारण के आपणु गनान अगनान्ती धकाहेलू छे आपणा दिव्य आत्म तत्वने जगतना मोह ने मायाना आवरणों धाकी दिदू छे करवानू छे अ अधर्मने काधवानों छे कुसंग ने छोडवानों छे पर संपुर्ण कुसंग नो त्याग करवा माटे सुन करवू पड़ से सत्संग केविरिते थसे खप थी खप केविरिते जाकसे साचा साधूनी कथा वारता सांबलवा थी समागम करवा थी सागरनी आबधी वातो स्टेप बाई स्टेप वातो अद भूत वातो चे येना उपर तो इतलू बदू चिंतन मनन थाई सके ओ ओ मुक्तानन्दस्वमिनों गणित छे आश्रीजी महरादनू साकसास्च्श्रीमुख्य प्रगड़ थेलू गणित छे साधूनो शमागम करे तयारे खप जागे तयारे सत्संग द्रड खाये छे स्वत्षंग द्रडधाय, त्यारे जिवनमाती कुसंग भागे चे, अधर्म निकले चे, अधर्मने कुसंग निकले तेरे अंतर काच जिवू, स्वत्षने निर्मल बने चे, स्वत्षने निर्मल बनेला मनमा महरादनी मुर्तिनो दिव्य प्रकास जिली सकाये चे, इलाइकात मले छे, माटे संतोय जिवात्माना सत्संग ना खपनु पोषण करवू जोई, पोषण विना अखंड खपना दर्संथता न थी, अमे अमारी समझन तमने कही, तमारी समझन प्रमाने तमे करियू छे, आविरी ते रामाननस्वमी ये कहीू, आविवातो कहीने सद्गुरु र पढ़िया, पची तेवो श्रीरी ना गुण गाता-गाता, महराज नी आगनालाई, गिदनार तरफ चालता थया, बिजालो कोई स्वामी ने जोया खरा, पन कोई ओलखी सक्यू नहीं, आतो महराज ने गुरुदेवनु दिव्य मिलन हातु, श्री हरी अहीं भादर नदिये पधारिया, संतो हरी भक्तोय नदिमा स्नान करियू, जेतपुर गामना हरी भक्तो हता, तेमने समाचार मलिया, बधातिया आविया, फूल ना हार स्रीफल बहुलाविया हता, तेती फूल हार पहिराविने स्रीफल पेटमा अरपन करिया, सहुए श्री हरी ने दन्वत प्रण स्रीहरी ना दर्शन थवाती भक्त जनुने महान आनंद थयो तेस्थले अपार नर्नारियो पुतक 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 तोले टोला मलीने दर्शन करवाविया। दर्बार ने प्रेमभावती बोलावीने कुसल पुछया, तेमा दर्बारे पन स्रीहरीने कुसल समाचार पुछया, एकले ते अउसर एवो थयो सहुना रदय आनंथी चलकावा लागया। दर्बार म्याना अने रथ विगेरे लाविया हता, तेमा बधा संतोंने बेशाडिया, बिजा वरणियोंने पन बेशाडिया, तेमने पन रथ अने म्याना मा बेशाडिया, तेथी ते वाहन बराई गया, कितला क मोटा मोटा पंडित संतों हता तेमने सुखपाल मा बेशाड आसीद बगत हमना जमें इंडिया निलकंड स्वामी साथे हाता घणा वर्सो पची निलकंड स्वामी आव्या हाता यमने खास वड़तालमा सारीरिते दर्शन करवानी इच्छा हाती अती व्यस्त में हता त्यम छता एकलो समयतों में काधिली दो सास्त्र पण कहेची जे मानस ने जे वात्म तिवर इच्छा होय ने करीद नाखे कल्लाग पण मलेव। नोतु पण में संतोय एवु एरिजमेंट केरू गम्मेते रिते अमें वड़ताल बेतन वार गया यमां एक वार सारो टाइम मली गयो अमें त्रण कल्लाग गनानबाग मा गया त्रण कल्लाग दादा पणा वात्तो आवे ने रत, म्याना, सुखपाल, दरबार गड, चाकलो, पाट, खाट, हिंडोला, हीचका आब दू आजना जमाना मा है आपड़े जोतापन न थी, स्रीजी महराजना समयमा केवू हतु आबे हुब तयार केरूँचे त्यार पची घणी बदी इच्छाओ हती कि अजी प्रसादीनी दिव्य वस्तुना दर्शन करवाचे यतले में अम्दात काम माटे गया अने एरेंजमेंट यहू केरू त्या स्वामिनारन म्युजियम अम्दावदना मोटा महरास्री जे तयार केरूचे दिव्य काम केरूचे दादा आ संप्रदायमा आतलू महरादनू दिव्य कारिय कदाज पेल्लीवार थायोचे अमें गणो समय लेने गया पन समय बहु उचो पेलो एक एक वस्तू एकली सरसरीते गोठवी छे महरादना प्रसादिना सुखपाल केवा हता जेमा नंदसंतो बेस्त आजे छे तया ओरिडनल ओरिडनल सुखपाल हां म्याना पन आजे छे अबात आवे नमने देखावा लागे अमना जोईनायवा छे निसकाम स्वमे वाद करी हती नंदसंतो केविरिते लगता हासे आपना मनमा विचारत है केविरिते लगता हासे अरिबल गितानी कथाप समाप्त करी ते दिवसे निसकाम समे बहु भार्थी वाद करी हती नंद संतोनी प्रसाधीनी कलम आजे तियां छे केविर्थे कलम वापरता ए ओरिजनल आजे तियां वस्तु पड़ी छे एक कलम राखवानी डब्बी ये पन तियां ओरिजनल छे आपणा मनमा एम थाए के आपणे आगल वध्या छे पना सिद भाई आम्युज्य ममे जोईन आएवा ने मना 200 वर्ष पेला आजना करता पन सारी टेकनोलोजी हती येवु देखाया आपनने नित्यान समीना प्रसाजिना चस्मा छे त्या ओरिडनल इचस्मानी फ्रेम जोवा जेवी छे बस्सो वर्ष पेला ना चस्मा एनी फ्रेम इचस्माने मुक्वानु पाकित आजे पन एटलू सारू कारी आपणे न करी सक्के एवा कारी बस्सो वर्ष पेला थता हाता दरेक समय मा भगवान प्रगट होई छे, दरेक समय मा बुद्धी साली मानसो, तेते अनुरूप कारिय करता होई छे बे मोटा आथी ने सोनेरी साजने सोनाना घरेना पहराविन लाविया हता, तेना उपर सोनेरी अंबाडी मुकी हती श्री जी महराज वडोद्रामा जे आथी उपर बेठा हता, याथी नो आख्षो सनगार स्वामिनानी म्युज्यम अम्दावाद मा आजे छे या आथी ने पेरावना घरेना मानकी घोडिना सनगार ओरिडनल एवान एवा प्रसाधिना आजे तिया मुक्या छे, आपड़े दर्शन करियाने तो पन सांती था या भगवान श्रीहरी ते सोनानी अम्बाडी हती तेमा बिराजमन थया, ज्यदपुर्णा दर्बार श्रीहरी नी पाचल चामर करवा बेठा, चोपदार बधा मलीने नेकी पुकरवा लाग्या, मुक्तानंद स्वामिने भैरामदाश्ची स्वामी बिजा हाथी उपर बेठा संत्र लाविया हता, ते बधा वागवा लाग्या, त्यारे तेना परचंदा थी गगन गाजी रहियो हतु, आ प्रमाणे चालेली श्रीहरी नी सवारी, पूरुना उत्तर दर्वाजे आवी त्यां उभेला पूरुजनों नो कोई पार ना हतो, ज्यारे सवारी दर्वाजाम प्रवेशी तेरे अपार मसालो प्रक्टावी हती भधा राजमार गो स्वच्च कराविया हता, ठेप ठेकाने केल ना स्तंबर उपावेला हता, दुकाणों ने सुन्दर रिते शंगारी हती, बिलोरी काचना जाड, बहु जातना प्रक्टाविया हता, महराध ना समयना बिलोरी जाड जनेकेवाई, काचनी हांडी जनेकेवाई, एवी अधभूती प्रसादीनी बधी वस्तोव आजे पन स्वामियाने मिज्यम अम्दवाद माँ छे अपने दर्संकरी आनंद थाई आ सास्त्रों बदा वाजता होये ने तो आपने देखावा लागे 21 सदी माजर्या जूनी बद्धी वस्तोव आज लूपत थाई गई छे क्यार केवानों ये के महरादना सास्त्रों वाजता होये ना पने दिखावर पड़े महरादना समयमा केवी केवी वस्तोव हती, केवी केवी जीवन हतु दरेक दर्वाजे मूतिना तोरण बांधिया हता, तेनी सोभा अधभूत हती हरी बक्तो जानजने मृदंग वगाडी ने प्रेमरस भरिया किर्तों ने गाता हता लोको स्रेरीनी मूर्ती विना बिजु केई देखता नहीं मूर्ती महान रसरूप बनी हती, लोको ना चितने मूर्ती चोरीलेती हती दर्शन करनारा लोको ने दर्शन करवाचता तुरुपती जनत हती आवी मनोहर महराटनी मूर्ती हती, लोको मूर्तीनी पाचल पाचल खेचाता हता स्त्रियों मोतीना भरेला थाल थी औने पुस्पोथी स्रीर ने वधावती हती लोको खुबज गुलाल उडाडता हाता लो स्रीहरी राजभवनमा पधारिया दरबारना मनमा गणों हरक हतो तेमने पोताना सुवरणमाई महलमा उतारो करावियो राजभवननमा महलमा सोनानों हिंडोलो बांधियो हतो तेना उपर श्रीर ने पधराविया बिजा जेतला संतोने दरबारो हता ते बदाने दरबारे उतारा कराविया आवेरिते भगवान स्रीहरी जेतपुर मा पधारिया छे आपड़े अदभूत आ जेतपुर ना पुर्व प्रसंग नी सद्गुरु रामानंद स्वामे नी वातो शर्वन करी वाला भग्तो पुझ्यपाद गुरुजी पासे पन मुक्तानंद स्वामे नी परंपराना अमुल्य प्रसादिना अमुक एवा वस्तु प्रसादिने वस्तु छे जिमा महरागनी हिरनी नाड़ी कदाच अमे दर्शन करी छे तम्य कोई दर्शन नथी करिया एवी नाड़ी अदभूत छे मुक्तानंद स्वामी नी परंपरामा आवेली आवी एक बेने अनेक वस्तुओ पुजिपात गुरुजी पासे एवी संग्राहेली छे वर्सोनो गुरुजुने एक दिव्य संकल्प छे कि लोया धम्मा मंदिर थाई ए मंदिर ना बेजमेंट मा खुँ म्युजियम तयार थाई ए म्युजियम मा बद्धी प्रसाधिनी वस्तु एक एक संतो भक्तोने कायमने माटे दर्सन था एकले संदर मजानू एवु म्युजियम बनावु छे जेनू काम त्यारे खुब सारीरिते चाली रईयो छे इंडियामा आप सर्वे भक्तो जानो छो डेसमा गम्मे त्यारे जाव अमना घणा बदा भक्तो जनारा छे जहिरिया छे त्यारे जरूर थी तमे लोया धम्मपन दर्सन करवा जजो त्या खुब सुन्दर आबदी वस्तू चाले छे संतो ने पुछियनी तपास करजो भगवान स्रिहरिया पृत्वियूपर पधारिया येमा अन्येक महरादना सर्वोपरी पणाना दर्सनापन ने थाई छे येमनी लिला मा येमना कार्यो मा येमना प्रसंगो मा पिचकारी वाली धूड श्रीजी महरा सेरडी जमता छोता निचे नाखताने छोता पन लईलेता ये छोता पन आजे प्रसादी ना छे गणा बधा स्थानों मा मले छे श्रीजी महरादना आना थी मोटू बिजू कई उसरुवो परी पनू प्रगट महरादने जेने सेवा छे और श्रीजी महरादना केटला दिव्य चरित्रों जोया आशे के श्रीजी महरादना छोता ने पन जीवनू जतन करिने साच्वी राग्या वाद साचे एक खोटी तमे तमारा गरमा सोनाना गरेना बोवन शाच्वी सको नवा नवा होएन सोनाना घरेना तेर मैनो बे मैना वरस बे वरस येनो बहु भार होई पन जेम जेम पची घरेना जुना था येन पचे येनो भाव उतरी जे पची घरेनो येन जिगे पेड़ुन तमे तमारी जिगे पेड़ा होई एक ब्यागापाचा थाए तो ये घणाने खबर पड़ती नथी आ संतोये आ भगतोये महरादना नक वाल प्रसाद्यना रंगनी माटी पण केवीरिते साच्वी कि आजे बसो बसो वरस जितारया छताये माटी आजे मले छे एक गुलाल विगेरे मले छे सेरडी ने दातन एपण आजे महरादनु जमेलू मले छे केवानू आ महरादनू सर्वोपरी पणू अने महरादने जाणनाराय मुक्तानंद स्वमी विगेरे संतो येनो दिव्य महिमायना दर्सन थाया आपनने एवज महिमा आजे पुझ्यपात गुरुजीना मनमापन छे आपनने देखाई केकला वर्सो थे गुरुजी ये प्रसादीने वस्तु केविरिते साच्वी छे आमे संतोतो साक्सी छे आपनने मथाई महरादनो महिमा आवो होईने ए साचो महिमा छे महराजनो प्रसादिनो पलंग कारियानी नुँ वचनामरू चठ्थू दिवाली ना दिवसे जह पलंग उपर स्रीजी महराज बेठा हता ए पलंग कारियानी मा हतो गुरुजीने दर्शन करिया गुरुजीने खूब भाव हतो लोयारेवानु थयू? कार्यानी नजिक? कार्यानी ना दर्बार साथे गुरुजीने अतिसे हेत्प्रित थै कार्यानी ना ए दर्बारोये आ म्युज्यमा लोयामा बनिरयू छे एना माटे स्रीजी महराद दिवालीना दिव से जे पलंग उपर बेठा हता दिप माडा पुराणी हती दिव बंदर ना प्रेमबाये जे महरादनी पुजा करी हती ए प्रसंग वालो प्रसादीनो पलंग गुरुजीने अरपण कर्यो आजे ए प्रसाधीनो पलंग लोया माँ छे दागा यहनो केटलो मोटो महिमा केवाई केटलो मोटो महिमा एतिहासिक पलंग छे जे जारे दरबारो ए जानियों क्या अधभूत म्युज्यमया बनवानू छे राजी खुसी थी यह पलंग अरपण कर्यो आजे लोया धम्मा छे आवी अनेक वस्तु पुझ्यपात गुरुजी पासे छे जे लोया धम्म म्युज्यम्बन से यह आपने बद्धाने कायमने माटे दर्शन थसे तो वाला भगत आत्मने वच्चे जान करी महरात जेतपूर्मा पधार या छे आगलनी कथा आपड़े स्वम्वारे स्रवन करी सु काले अरिजेंती छे 26 में जान्युआरी छे मंदिर मा महापुजा छे तो बद्धा भगतों महापुजा करवा माटे पधार जो बलो घंस्याम महरात